हे गाइस, वीवो की वी सीरीज का एक बहुत ही कमाल का फोन जो कि है Vivo V15 Pro आज इंडिया में लॉन्च हो चुका है बहुत ही कमाल के प्राइस सेगमेंट के साथ। वैसे तो इस फोन में बहुत ही न्यू टेक्नोलॉजीज यूज की गई है, बहुत ही कमाल का फोन है, लेकिन एक चीज है जो इस फोन में यहाँ पे अच्छी नहीं लगी है। बात करेंगे उसके बारे में भी और बात करेंगे Vivo V15 Pro के कुछ FAQs के बारे में जो कि हमें फोन के बारे में पता होनी चाहिए। चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। Hey there, my name is Monica. Welcome to this another video. अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले लाल बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए mktechnical को, साथ ही साथ क्लिक कीजिए बेल का आइकन भी ताकि इसी तरीके के नोटिफिकेशंस आप तक टाइम पे पहुंचते रहें। तो हम बात कर रहे हैं आज यहाँ पे Vivo V15 Pro के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे फोन के सबसे हाईलाइटेड पॉइंट के बारे में जो कि है फोन का परफॉर्मेंस। फोन में, इस फोन में यूज किया गया है स्नैपड्रैगन का 675 का प्रोसेसर जो कि इंडिया में ऐसा पहला फोन Vivo V15 Pro बन गया है जो कि लॉन्च हुआ है स्नैपड्रैगन के 675 प्रोसेसर के साथ। साथ ही इसमें यूज किया गया है एड्रीनो का 612 जीपीयू। साथ ही इसमें आपको छह जीबी रैम तक का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इसी के साथ हमें हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया है कि Vivo V15 Pro कैसा परफॉर्म करेगा PUBG जैसे हाईली इंटेंसिव ग्राफिक्स गेम के साथ। तो वीवो का ऐसा कहना है कि ये जो स्नैपड्रैगन का 675 का प्रोसेसर है फ्लैगशिप लेवल का परफॉर्मेंस देने वाला है। साथ ही साथ छह जीबी की रैम यूज की गई है, तो PUBG जैसे गेम बहुत ही स्मूथली खेले जा सकते हैं Vivo V15 Pro में विदाउट एनी फ्रेम ड्रॉप। कोई आपको लैग फील नहीं होगा, ना ही आपको सेटिंग्स के साथ कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत है। बिल्कुल जैसे आप खेलते हैं हाईली मोड पे आप PUBG को एंजॉय कर सकते हैं Vivo V15 Pro में। नेक्स्ट हम चलते हैं कि छह जीबी रैम के साथ इसमें आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी तक का स्टोरेज भी देखने को मिलेगा, यानी स्टोरेज भी काफी अच्छा है जिसे आप एक्सपांड भी कर सकते हैं दो सौ छप्पन जीबी तक। और यही हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इसमें आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा या फिर डेडिकेटेड एसडी कार्ड का स्लॉट भी देखने को मिलेगा। तो एक अच्छी बात यह है कि Vivo V15 Pro आता है ट्रिपल सिम स्लॉट के साथ, यानी कि डुअल सिम के साथ आप एक अलग से एसडी कार्ड भी यूज कर सकते हैं। जो डुअल सिम है वो फोन के नीचे की तरफ ट्रे में आपको लगानी होगी और जो एसडी कार्ड है वो फोन के साइड में यहाँ पे डेडिकेटेड देखने को आपको मिलेगा। नेक्स्ट बात आती है एंड्रॉइड वर्जन की, तो एंड्रॉइड नाइन पाई पे वर्क करने वाला है, फन टच ओएस पे बेस्ड है और वीवो का ऐसा कहना है कि Vivo V11 Pro से दुगनी फास्टर और बेहतर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी Vivo V15 Pro में। अब हम चलेंगे फोन के डिस्प्ले की तरफ। डिस्प्ले बहुत ही कमाल का है क्योंकि इसमें कोई भी नोच देखने को नहीं मिल रही है, बेजललेस डिस्प्ले है और फुल व्यू डिस्प्ले का आप एंजॉयमेंट ले सकते हैं Vivo V15 Pro में। बात है अगर डिस्प्ले साइज की तो 6.39 इंचेस का डिस्प्ले साइज आपको देखने को मिलेगा। बात अगर डिस्प्ले पैनल की तो सुपर AMOLED डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है। इस प्राइस पॉइंट में ये सेकंड हाईलाइट पॉइंट है Vivo V15 Pro के लिए कि इसमें आपको सुपर AMOLED डिस्प्ले पैनल देखने को मिल रहा है। वही बात है अब अगर रियर पैनल की तो उसमें आपको डुअल टोन डिजाइन देखने को मिल रहा है, जिसे कि वीवो ने बोला है स्पेक्ट्रम रिपल डिजाइन, जो कि एक और यूनिक फीचर है Vivo V15 Pro के लिए। नेक्स्ट इसके हाईलाइटेड पॉइंट की बात करेंगे जो कि हमें देखने को मिल रहा है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर। और ये जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है, क्योंकि इसमें वर्जन 5 टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है तो बेटर परफॉर्म यहाँ पे करने वाला है। जैसा कि Vivo V11 Pro में हमने देखा था, उससे कहीं ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा Vivo V15 Pro में। चलिए अब हम चलेंगे फ़ोन के नेक्स्ट हाईलाइटेड पॉइंट की तरफ, जो कि है फ़ोन का कैमरा। बैक साइड पे तीन कैमरे देखने को मिल रहे हैं जो कि आ रहे हैं AI के बहुत ही सारे फीचर्स के साथ। कॉम्बिनेशन की बात करें तो मेन जो है वो है 48 मेगापिक्सल का, जिसमें सैमसंग का GM1 सेंसर यूज किया गया है। नेक्स्ट है 8 मेगापिक्सल का, जो कि अल्ट्रा वाइड एंगल के लिए यूज किया गया है। और नेक्स्ट है 5 मेगापिक्सल का, जो कि यहाँ पे यूज किया गया है डेप्थ सेंसिंग के लिए। अभी जो फर्स्ट 48 मेगापिक्सल का कैमरा है, एक्चुअली ये 48 मेगापिक्सल का आउटपुट नहीं देने वाला है। इसमें आपको जो फाइनल आउटपुट मिलेगा वो 12 मेगापिक्सल का ही मिलेगा। इसलिए भी वीवो यहाँ पे इसको 48 मेगापिक्सल की तरह प्रमोट भी नहीं कर रहा है, क्योंकि जो फाइनल आउटपुट है वो आपको 12 मेगापिक्सल का ही देखने को मिलेगा, लेकिन जो आउटपुट आएगा उसकी डिटेलिंग आपको बहुत ही कमाल की लगने वाली है। अब चलेंगे फ्रंट की तरफ, तो फ्रंट कैमरा है बहुत ही ज्यादा कमाल का, क्योंकि वो है पॉपअप कैमरा। 32 मेगापिक्सल का selfie में पॉपअप कैमरा आपको देखने को मिलेगा। वहीं हमारे कैमरे से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि इसमें स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट हमें देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, तो इसमें आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन देखने को यहाँ पे मिल रहा है Vivo V15 Pro में। नेक्स्ट आता है 4K Recording का, तो सुपर AMOLED पैनल है जिसमें आप 4K Recording वीडियोस देख सकते हैं और साथ ही साथ 4K Recording भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है स्लो मोशन और HD वीडियोस रिकॉर्डिंग का, जो भी आसानी से आप Vivo V15 Pro में कर सकते हैं, क्योंकि फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन है तो ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे Vivo V15 Pro। अब नेक्स्ट बात आ रही है फोन की बैटरी की। बैटरी इसमें कितनी दी गई है, सैंतीस सौ एम एच की बैटरी यहाँ पे दी गई है Vivo V15 Pro में। और साथ ही साथ इसमें 18 वॉट का फास्ट चार्जिंग भी यूज किया गया है। लेकिन अब जो एक अच्छी बात नहीं है वो ये है कि इसमें USB टाइप सी सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, वही ट्रेडिशनल माइक्रो USB पोर्ट आपको देखने को मिलेगा। इतनी सारी न्यू टेक्नोलॉजीज यूज की गई है, लेकिन साथ में दिया है माइक्रो USB पोर्ट। बस ये एक ही चीज है जो इस फोन को कंप्लीट पैकेज होने से यहाँ पे रोक रही है, क्योंकि जो भी न्यू टेक्नोलॉजीज के फोन आते हैं उसमें हमेशा हमें टाइप सी पोर्ट ही देखने को मिलता है। हालांकि यहाँ पे फास्ट चार्जिंग भी दिया गया है और वीवो का ऐसा कहना है कि 25% बैटरी यहाँ पे 15 मिनट में चार्ज हो जाएगी, लेकिन फिर भी माइक्रो USB पोर्ट एक जो है ध्यान में देने वाली बात जरूर है। अब हम बात करते हैं फोन के प्राइस सेगमेंट के बारे में। फोन आज 20 फरवरी को लॉन्च कर दिया गया है इंडिया में। फ्लिपकार्ट पे, अमेजॉन पे, वीवो के ई ऑनलाइन स्टोर पे आपको देखने को मिल जाएगा। जो छह जीबी रैम वेरिएंट वाला फोन है उसका प्राइस यहाँ पे रखा गया है अट्ठाईस हज़ार नौ सौ।
नब्बे रुपए। जैसा कि हमें उम्मीद थी कि तीस हज़ार से कम प्राइस सेगमेंट में ही आना चाहिए, तो Vivo V15 Pro का प्राइस सेगमेंट है यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार नौ सौ नब्बे और 6 मार्च से यहाँ पे इसकी सेल भी स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो प्री बुकिंग कर सकते हैं यहाँ पे Vivo V15 Pro के लिए। सेल स्टार्ट हो रही है 6 मार्च से। और अगर लिंक चाहिए डायरेक्टली तो डिस्क्रिप्शन आप चेक कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये है Vivo V15 Pro का फुल कंप्लीट पैकेज। हम यहाँ पे जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो सब आपके लिए लेकर आए हैं। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वेट मत कीजिए, जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए और अगर मुझसे कुछ छूट गया है तो नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर बताइए कि क्या रह गया है, जिससे वो मेरे लिए भी हेल्पफुल हो और अगर कोई और इस वीडियो को देख रहा हो तो उसके लिए भी जरूर से हेल्पफुल हो। तो चलिए जल्दी से लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब करें mktechnical को। हम मिलेंगे इस तरह किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, bye bye and thanks for watching.